नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं थ्री स्टॉक्स के बारे में। तीन स्टॉक्स को कवर करेंगे, जहां पर सबसे पहला स्टॉक रहेगा वो आपका रहेगा Bajaj Finance, जहां पर हम लोग डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे, रिजल्ट कैसा आया है, एनपीए कैसा है, प्रोविजन कैसा, सभी चीजों को भी चेक करेंगे, प्लस मार्केट एक्सपेक्टेशन को मीट किया कि नहीं किया रिजल्ट। उसके अलावा है वीबीएल, मार्केट एक्सपेक्टेशन को रिजल्ट ने मीट किया कि नहीं किया ये भी चेक करेंगे। उसके अलावा रहेगा आपका Olectra Greentech रिजल्ट का भी हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with first company for today. नाम देख सकते हो आपका Bajaj Finance है। 6645 का क्लोजिंग प्राइस है, 1.99% यहाँ पर गिरावट के साथ आज क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। कंपनी ने अपना रिजल्ट अनाउंस किया, देख सकते हैं रिजल्ट आपके सामने में है। यहाँ पर देखिए ये आपका लास्ट ईयर का रिजल्ट है, कंपनी ने ये आज रिजल्ट अनाउंस किया, ये आपका प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। अभी सबसे पहला चीज revenue, total revenue from operation को चेक करेंगे तो देखिए अभी आया है 17,090 का आया, 17,090 का, लास्ट ईयर था 13,381 का। देख सकते हैं साल दर साल में ट्वेंटी एट, अट्ठाईस परसेंट का, ट्वेंटी एट परसेंट का उछाल देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली बेसिस में 16,098 से बढ़कर के 17,090, यहाँ भी छह परसेंट, सिक्स परसेंट का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में उछाल देखने को मिल रहा है। टोटल इनकम को भी चेक कीजिएगा सिमिलरली, यानी कि अदर इनकम को जोड़ने के बाद 17,095 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 13,384, साल दर साल में अच्छा खासा है उछाल है। क्वार्टरली बेसिस में 16,102 से बढ़कर के 17,095 यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो रेवेन्यू के टर्म्स में ठीक ठाक से यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब है इस रेवेन्यू को जनरेट करने में कितना खर्च हुआ, 11,697 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 8,626। देखिए रेवेन्यू एक्सपेंस भी अच्छा खासा यहाँ पर बढ़कर आ रहा है। क्वार्टरली बेसिस में 10,839 से बढ़कर के एक्सपेंस 11,695 हो गया, तो यानी एक्सपेंस भी अच्छा खासा बढ़ा है। अब देखिए इस रेवेन्यू और इस रेवेन्यू को आप इस टोटल इनकम को माइनस कीजिए एक्सपेंस के साथ, तो आपका यहाँ पर प्रॉफिट आ जाएगा। तो डायरेक्टली हम लोग नेट प्रॉफिट को चेक करते हैं क्या है। देखिए यहाँ पर नेट प्रॉफिट जो आ रहा है, total comprehensive income for the period, यानी कि टैक्स वगैरह माइनस करने के बाद, तो 4004 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 3572, यानी साल दर साल ईयरली बेसिस में 12% का उछाल है एंड क्वार्टरली बेसिस में 3950 से बढ़कर के 4004, यानी कि यहाँ पर फ्लैट सा रिजल्ट देखने को मिल रहा है क्वार्टरली बेसिस में, देख सकते हैं यहाँ पर, यानी 1% का उछाल देखने को मिल रहा है। ईपीएस 64.66 से बढ़कर के 64.66 है, लास्ट ईयर था 58.67, तो ईयरली बेसिस में अच्छा खासा उछाल है। क्वार्टरली बेसिस में 63.28 से मामूली सा बढ़ा था 64.66 का। तो रिजल्ट ऐसे आप देखिएगा तो आपको अच्छा लगेगा because यहाँ पर सब कुछ पॉजिटिव साइड में है। अब आगे बढ़ते हैं, क्या इस रिजल्ट ने मार्केट एक्सपेक्टेशन को मीट किया कि नहीं किया, प्लस अदर जैसे मार्जिन कैसा है कंपनी का आया एंड प्लस प्रोविजनिंग क्या है, इन सभी चीजों को आगे हम लोग चेक करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है सब कुछ, आ, जैसे आप चेक कीजिएगा यहाँ पर डेट इक्विटी रेशियो 3.65 का भी है जो घट कर आ रहा है, 4.28 पहले था, तो यानी कि अच्छा यहाँ पर इंप्रूव कर रहा है। आ, अब है इसको चेक कीजिए, कंपनी का हम लोग चेक करेंगे नेटवर्थ क्या है, तो 86,802 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 59,872, ये भी देखिए अच्छा खासा यहाँ पे उछाल देखने को मिल रहा है। अभी देखिए नेगेटिव क्या हो गया, वो है आपका मार्जिन का पार्ट, नेट प्रॉफिट मार्जिन को चेक कीजिएगा तो अभी देखिए 23.48, 23.87 यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है। इस चीज को चेक कीजिए, देख सकते हैं यहाँ पर लास्ट ईयर क्या था 26.53, 27 के अराउंड यहाँ पर देखने को मिल रहा था, देख सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं अच्छा खासा प्रॉफिट मार्जिन में यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, जो कि सबसे पहला चीज, सबसे पहला नेगेटिव पॉइंट हो गया, प्रॉफिट मार्जिन में यहाँ पर गिरावट है। दूसरा है gross NPA and net NPA को चेक कीजिएगा, यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट का क्या है, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट, तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी आया है 1.06 का, देख सकते हैं इनका ग्रॉस एनपीए लास्ट ईयर था 0.91, देख सकते हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर गिरा, यहाँ पर उछाल देखने को मिल रहा है एनपीए में, जो कि नेगेटिव हो गया। एंड नेट एनपीए को भी चेक कीजिएगा तो 0.31 से बढ़ करके 0.46 यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो ये भी देखिए नेगेटिव साइड में देखने को मिल रहा है एनपीए एंड आपका दूसरा मार्जिन। अब थर्ड जो नेगेटिव पॉइंट है वो भी मैं आपको बता देता हूं। यहाँ देखिए लोन लॉसेस एंड प्रोविजनिंग, वैसा पैसा जो डूब सकता है, तो loan losses for quarter two financial 25 1909 का यहाँ पर 1909 करोड़ का बताया जा रहा है, अगेंस्ट 1077, पहले कितना था 1077 का, बढ़ करके 1909 हो गया, यानी कि 77% का उछाल देखने को मिल रहा है प्रोविजनिंग में, समझ सकते हैं ये काफी नेगेटिव हो गया। And NBFC has been grappling with elevated losses in the last few quarters, especially in personal loan segment in rural region. तो बहुत सारे नेगेटिव चीज में चीजें भी इस रिजल्ट में अभी छुपा हुआ है। इस चीज को आपको ध्यान में रख करके कोई भी ट्रेड इनिशिएट करना चाहिए। एक और अच्छी चीज क्या है कि इनका लोन बुक जो रहता है वो ग्रो किया by 14% to 9.69 million as against 8.53 million in quarter two financial 2024, यानी 8.53 से बढ़कर के यहाँ पर 9.69 मिलियन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो कुछ चीजें अच्छी है, कुछ चीजें नेगेटिव है, लेकिन नेगेटिव यहाँ पर खासकर बहुत ज्यादा है बिकॉज प्रोविजनिंग, एनपीए, ये सब चीज बढ़कर आना, मार्जिन डिक्रीज करा, तो ये चीज यहाँ पर नेगेटिव देखने को मिल रही है। आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं क्या रिजल्ट ने मार्केट एक्सपेक्टेशन को मीट किया कि नहीं किया। तो यहाँ देखिए सिक्स ब्रोकरेज फर्म का यहाँ पर बताया जा रहा है, Axis Securities, Emkay Global, ICICI Securities, Nirmal Bang and Elara Securities, Motilal Oswal. यहाँ पर देख सकते हैं सबका यहाँ पर एवरेज आउट कीजिएगा तो निकल कर आ रहा है 9557 का यहाँ पर एनआईआई आना चाहिए, तो नेट इंटरेस्ट इनकम, तो नेट इंटरेस्ट इनकम देखिए 8838 का यहाँ पर आया है, तो मार्केट एस्टिमेट को देखिए यहाँ मीट नहीं किया सबसे पहला। दूसरा प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट क्या आना चाहिए था 4464 करोड़ का, तो 4464 क्या आया जरा उसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ आया कितना 4004 करोड़ आया, यानी कि वो भी मीट नहीं किया है। सो देखिए बताया जा रहा है कि non banking financial company missed estimate as Moneycontrol six brokerage has pegged profit of 4464 का आना चाहिए था, उतना नहीं आया, तो मार्केट एस्टिमेट को मीट नहीं किया है। मूव करते हैं नेक्स्ट कंपनी की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है Varun Beverages, 593.65 का इसका क्लोजिंग प्राइस है, 2.63% यहाँ पर उछाल के साथ आज क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। आज जिन्होंने भी आफ्टरनून का वीडियो वॉच किया होगा उनको अच्छा खासा आज के दिन में एक ही दिन में अच्छा खासा रिटर्न आ गया। उसमें इसका भाव चल रहा था 570 की रेंज में। रिजल्ट मैंने बताया था और ये भी बोला था कि यहाँ पर रिजल्ट अच्छी पॉजिटिव साइड में है। तो ये आपका लास्ट ईयर का रिजल्ट है, कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया, ये आपका प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। कंपनी का टोटल इनकम को चेक करेंगे तो 49,563 का भी बताया जा रहा है। लास्ट ईयर था 49,562। तो देख सकते हैं साल दर साल में 25% का उछाल है। क्वार्टरली बेसिस में 73,776 से गिर करके 49,563 हो गया, यानी 33% का यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रहा है। सब बोलेंगे कि यहाँ पर रिजल्ट खराब है बिकॉज क्वार्टरली बेसिस में गिरावट है, लेकिन मेजर कंपैरिजन जो होगा वो ईयर ऑन ईयर बेसिस में होगा, बिकॉज ये सीजनल चेंजेस यहाँ पर देखने को मिलता है, सीजनैलिटी पे सब कुछ डिपेंडेंट रहता है। तो मेजर कंपैरिजन जो होगा that would be on yearly basis. अब है कंपनी का हम लोग डायरेक्टली मूव करते हैं नेट प्रॉफिट की ओर कैसा आया है, और उसके बाद चेक करेंगे क्या मार्केट एक्सपेक्टेशन को मीट किया कि नहीं किया। तो यहाँ देख सकते हैं नेट प्रॉफिट कंपनी का बताया जा रहा है 6,288 का, लास्ट ईयर था 5,140। तो देख सकते हैं साल दर साल में और 22% का उछाल है एंड क्वार्टरली बेसिस में 12,618 से गिर करके यहाँ पर, अ, गिर करके 6,288 हो गया, अ, यानी कि 50% का यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। अब आगे बढ़ते हैं, कंपनी का ईपीएस को भी चेक कीजिएगा तो देख सकते हैं 1.91 का भी ईपीएस बताया जा रहा है, लास्ट था 1.54 का, साल दर साल में अच्छा खासा उछाल है, क्वार्टरली बेसिस में यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही थी। तो देख सकते हैं रिजल्ट जो रहता है ईयरली बेसिस में बहुत ही शानदार रिजल्ट है, क्वार्टरली बेसिस में यहाँ पर नेगेटिव साइड में रिजल्ट देखने को मिल रहा है। सो जो हम लोगों ने डिस्कस किया था कि ईयरली बेसिस में कंपेरिजन करना है तो वो पॉजिटिव साइड में देखने को मिल रही है। अब आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं क्या रिजल्ट ने मार्केट एक्सपेक्टेशन को मीट किया कि नहीं किया। तो देखिए पता है कि company's net profit rose nearly 24% to 620 crore, beating analyst expectation of 576 crore. तो एनालिस्ट ने अनुमान लगाया था, एस्टिमेट किया था 576 करोड़, आया कितना 620 करोड़ का यहाँ पर देखने को मिला है एज पर एलएसईजी डेटा से पता चल रहा है। उसके बाद देख सकते हैं मैनेजमेंट की तरफ से यहाँ पर अपडेट आ रहा है कि despite softness Varun Beverages said said healthy international demand help companies post near 22% rise in sales volume at 267.5 million cases during the, uh, during the quarter. So इनका कहना है कि डोमेस्टिक साइड में सॉफ्टनेस था, उतना बढ़िया डिमांड नहीं था बिकॉज ऑफ मानसून। uh, यहाँ पर जो रहता है, uh, इनको बचाया कौन, तो इंटरनेशनल डिमांड ने बचाया। यहाँ इनका कहना है कि our global operation particularly in Africa are position to drive further growth as we capitalise on the emerging demand trends and enhance our operation capabilities, chairman Jaipuria said in the statement. तो ये मैनेजमेंट की तरफ से यहाँ पर कमेंट्री आ रही है, अपडेट आ रहा है। यहाँ उनका ये भी कहना है कि company's revenue from operation rose to 25% to nearly 5000 crore, which include contribution from South Africa based Bevco that Varun Beverages had acquired in the first half of the year. अलावा देख सकते हैं इनका कहना है कि varun beverages का एक्सपेंस क्यों बढ़ा है, उसके पीछे रीजन क्या है कि 26.4% rise in expense due to increase spending on raw material including sugar, flavouring, glass bottle and packaging during the quarter. तो ये मैनेजमेंट कमेंट्री जो कि पॉजिटिव साइड में है एंड साथ ही साथ ब्रोकरेज रिपोर्ट भी पॉजिटिव साइड में है, तो मोस्ट ऑफ चांसेस यहाँ से भी आपको उछाल देखने को मिल जाए, लेकिन हम लोगों को अपना लेवल ध्यान जरूर देना जो कि मैंने अपने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया है। सो मूव करते हैं अगली कंपनी की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है आपका olectra green tech. 1637 का क्लोजिंग प्राइस है, 5.19% यहाँ पर गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। आप अच्छा खासा तेजी बनी थी वहां पर थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। तो चलिए चेक कर लेते हैं रिजल्ट कैसा आया है। यहाँ देख सकते हैं रिजल्ट आपके सामने में है, ये आपका 2023 का रिजल्ट है, कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया, ये आपका प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। टोटल देखिए इसका हम लोग चेक करेंगे, सबसे पहला चीज रेवेन्यू क्या है, रेवेन्यू 52,367 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 30,716, साल दर साल में देख सकते हैं सत्तर परसेंट, सेवेंटी परसेंट का उछाल है। एंड क्वार्टरली बेसिस में 31,393 से बढ़ करके 52,367 हो गया। यहाँ भी देख सकते हैं 67% का उछाल है। तो रेवेन्यू जबरदस्त शानदार यहाँ पर उछाल देखने को मिल रही है। तो आप टोटल इनकम को भी चेक कीजिए, देख सकते हैं यहाँ पर 31 से बढ़कर के 52 हो गया एंड यहाँ पर 31,619 से बढ़कर के 52,619 हो गया। तो टोटल इनकम में भी शानदार उछाल देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पर एक्सपेंस है तो 46,328 का भी है, लास्ट ईयर था 28, तो एक्सपेंस भी अच्छा खासा इंक्रीज किया, जैसे इनकम बढ़ा वैसे एक्सपेंस भी बढ़ रहा है। एंड क्वार्टरली बेसिस में एक्सपेंस देखिए अच्छा खासा बढ़ा है, 28 से बढ़ करके 46, 46 यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस इनकम को एक्सपेंस से माइनस कीजिए तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा। तो डायरेक्टली हम लोग चेक कर लेते हैं कंपनी का नेट प्रॉफिट क्या आया है। तो ये देखिए, देखिए कंपनी का नेट प्रॉफिट है जो कि टैक्स माइनस करने के बाद 4765 का बताया जा रहा है। लास्ट ईयर था 1857, साल दर साल में देख सकते हैं 156, डेढ़ सौ परसेंट ज्यादा का उछाल है। एंड क्वार्टरली बेसिस में 2425 से बढ़कर के 4765, यहाँ भी 96% का उछाल देखने को मिल रहा है। ईपीएस 5.79 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 2.20, देख सकते हैं ईपीएस भी शानदार यहाँ पर उछाल है। एंड क्वार्टरली बेसिस में ईपीएस 2.92 से बढ़कर के 5.79, तो रिजल्ट जो रहता है बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है olectra green tech का। तो आगे बढ़ते हैं, इसका एबिटडा मार्जिन को जरा चेक कर लेंगे। तो यहाँ बताया जा रहा है कि कंपनी ने इंप्रूव किया EBITDA margin which stood at 15.5% compare to 13.2%। तो देख सकते हैं 13.2% से बढ़कर के मार्जिन 15.5% यहाँ पर देखने को मिला। तो शानदार रिजल्ट है olectra green tech का। तो ये था complete update regarding 3 stocks. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.